दोस्तों जैसा कि आपको पता ही है कि क्रिकेट एक ऐसा खेल है जिसका दीवाना पूरा विश्व है लेकिन टीम में अपनी जगह बनाने के लिए उनको ज्यादा प्रयास करना पड़ता है और बहुत से ऐसे खिलाडी भी होते हैं जो क्रिकेट के इत्यास में अमर हो जाते हैं आज हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसे ही खिलाडी के बारे में जो आने वाले टाइम में इंडिया का नाम करेगा रोशन मित्रों आप साउथ अफ्रिका के सर्वश्वेष्ट बलेबाज जेबी डिविलियल्स को तो अच्छे से जानते ही होंगे वह हमेशा से ही लंबे लंबे चाके मारने के लिए लोग प्रिय हैं उन्होंने क्रिकेट से सन्यास ले लिया है परन्तु उनका रिपोर्ट अभी तक कोई नहीं तोड़ पाया है एशिया कप 2018 में इंडिया और श्री लंका के मध्य फाइनल में एक रोमान चक मैच देखने की उम्मीद लगाई गई थी लेकिन ऐसा हुआ नहीं पूरी तरीके से मैच भारतिय गेंदबाजों और बल्लेबाजों की तरह की रहा इंडिया के उपनार बल्लेबाज जई सवाल और अनुज रावत ने पहले विकेट लिए 120 रनों की शांदार पारी खेली इंडिया 50 ओवर बल्लेबाजी करते हुए 3 विकट खोकर 304 रन का स्कोर श्री लंका के विरुद बनाया इस फाइनल मुकाबले में श्री लंका के गे ओवर में 4 चक्ये लगा कर श्री लंका की टीम को जन्वरी जोड कर रख दिया मित्रों आयूश का चक्ये मारने का स्टाइल देखकर आपको एबी डिविलियस की याद आ जाएगी आयूश ने दिल शान के ओवर में 4 चक्ये लगा दिये और चक्ये कोई छोटे छोटे नहीं झाल झाल